बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आज बात करेंगे सूर्य ग्रहण की। साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है 4 दिसंबर को। ये सूर्य ग्रहण कहाँ दिखाई देगा, कहाँ दिखाई नहीं देगा, भारत में इसका क्या असर होगा, भारत के लोगों को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, ये सूर्य ग्रहण किस राशि और किस नक्षत्र में लग रहा है, ये सब कुछ आपको बताएंगे। तो देखिए, साल 2021 समाप्त होने के कगार पर है और साल, साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर को लगने जा रहा है। मार्गशीर्ष मास रहेगा, अमावस्या के दिन ये ग्रहण लगेगा। सूर्य ग्रहण अमूमन अमावस्या के दिन ही लगता है और जो चंद्र ग्रहण होता है वो हमेशा पूर्णिमा के दिन ही लगता है। ये सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के लगने का टाइम, मतलब जो दिन है वो बिल्कुल फिक्स है। जो ये सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर 2021 को लगने जा रहा है, ये सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में लगेगा। तो जिन लोगों की वृश्चिक राशि है या जिनका जन्म ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है, उन लोगों को थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में लग रहा है, इसलिए वृश्चिक राशि को प्रभावित करेगा। और ज्येष्ठा नक्षत्र में लग रहा है तो ज्येष्ठा नक्षत्र के जो जातक हैं, जिनका जन्म ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है, उन पर भी ये असर डालेगा। तो इसलिए इन लोगों को सावधान रहना चाहिए। बाकी ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा कि नहीं दिखाई देगा, दुनिया में कहाँ दिखाई देगा, ये आपको बताते हैं। और साथ ही सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर को कब शुरू होगा, कब समाप्त होगा, ये भी आपको बताते हैं। तो देखिए, 4 दिसंबर 2021 को शनिवार है और शनिवार के दिन ये ग्रहण लग रहा है। सुबह दस बजकर उनसठ मिनट यानी 11 बजे के लगभग सूर्य ग्रहण प्रारंभ हो जाएगा 4 दिसंबर को सुबह, और दोपहर तीन बजकर सात मिनट में ग्रहण समाप्त हो जाएगा। तो सुबह दस बजकर उनसठ मिनट यानी 11 बजे से लेकर तीन बजकर सात मिनट तक सूर्य ग्रहण रहेगा। ये सूर्य ग्रहण कहाँ दिखाई देगा? देखिए, ये सूर्य ग्रहण ऑस्ट्रेलिया में दिखाई देगा, अफ्रीका के दक्षिणी भागों में दिखाई देगा, नाम्बिया में दिखाई देगा, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिका में भी दिखाई देगा। ये सूर्य ग्रहण कहाँ दिखाई नहीं देगा, भारत में दिखाई देगा कि नहीं दिखाई देगा, इसको लेकर के बहुत जिज्ञासा है। तो देखिए, भारत के लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा।
शास्त्रों के अनुसार जहां ग्रहण दिखाई देता है वहीं इसका प्रभाव माना जाता है। तो जब भारत में ये ग्रहण दिखाई नहीं देगा तो भारत में इसका प्रभाव भी नहीं माना जाएगा। जो सूतक के नियम होते हैं वो लागू नहीं होंगे, जो हमारे मंदिर हैं वो बंद नहीं होंगे, उसी तरीके से पूजा पाठ चलती रहेगी। तो भारत में जो ग्रहण संबंधी नियम है वो लागू नहीं होंगे, सूतक नहीं लागू होगा, मंदिर नहीं बंद होंगे और भारत के लोगों को इस ग्रहण से बिल्कुल भी घबराने की, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार ग्रहण जहां दिखाई देता है वहीं असर डालता है। तो जहां दिखाई देगा वहीं इस ग्रहण का प्रभाव ज़्यादा होगा, वहां के लोगों को थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता है। क्योंकि ये ग्रहण वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में लग रहा है, इसलिए ज्योतिष के नज़रिए से जो वृश्चिक राशि वाले लोग हैं उनको सावधान रहने की आवश्यकता है। क्योंकि ज्योतिष में आप देखते हैं ना, ग्रहों की मूवमेंट होती है, तो ग्रहों की मूवमेंट के अनुसार ये वृश्चिक राशि में और ज्येष्ठा नक्षत्र में जाके लगेगा। तो जिन लोगों का जन्म नक्षत्र ज्येष्ठा है, यानी ज्येष्ठा नक्षत्र में जो लोग पैदा हुए हैं और जिनकी वृश्चिक राशि है, वो लोग ग्रहण लगने के बाद आगे आने वाले एक महीने तक बहुत सावधान रहें, कोई बड़ा फैसला करने से बचें, यानी बड़ा फैसला ना लें तो अच्छा रहेगा। यदि लेना पड़े तो अपने घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह से करेंगे तो अच्छा रहेगा। अपने स्वास्थ्य का उन्हें ख्याल रखना चाहिए। बाकी लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और ख़ासकर भारत के लोगों को तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भारत में जब ये ग्रहण दिखाई नहीं देगा तो आपके ऊपर प्रभाव भी नहीं डालेगा, तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। शास्त्रों के अनुसार जहां ये दिखाई देता है वहां ज़्यादा असर डालता है। तो साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर को लगेगा। 4 दिसंबर को ये ग्रहण जहां दिखाई देगा वहीं अपना असर डालेगा। फिर से बता देते हैं कहां कहां दिखाई देगा। ऑस्ट्रेलिया में दिखाई देगा, अफ्रीका के कुछ इलाकों में दिखाई देगा, नाम्बिया में दिखाई देगा, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिका में भी ये दिखाई देगा। और ग्रहण का समय होगा सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से शुरू हो जाएगा और दोपहर को तीन बजकर सात मिनट में समाप्त हो जाएगा। तो जहां ग्रहण दिखेगा वहां प्रभाव छोड़ेगा, जहां नहीं दिखेगा वहां के लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बार फिर से बता दें, भारत में ये ग्रहण नहीं दिखाई देगा, इसलिए भारत के लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। जो आप अपने डे टू डे वर्क करते हैं उसी हिसाब से करते रहें। सूतक के नियम लागू नहीं होंगे, ग्रहण के दान स्नान के नियम भी भारत में लागू नहीं होंगे। तो आप सबका आने वाला दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।